तुनुबुश्कार अदाब सबस्विकान दूस्तों स्वागेते आप सभी काथ विकेट लाइन गरूगे यूट्यूब चैनल में उम्मीद करता हूँ आप सभी सरक्षत होंगे अपना और अपनों का ख्याल रख रहे होंगे भाई सबसे पहले तो आज हम बात कर दे जा रहे हैं करेवियन प्रिमियर ली सीपियल दोज़ाद शॉबिस के फाइनल मुकाबले की गवेला मजल वारियर्स सामने है सेंट लूशिया केंग्स आप गवेला भाई डिफेंडिंग चैंपियन्स है तो वही सेंट लूशिया फाइनल्स तक का ता हुँस सफर किया था पूरा लेकिन रणरप बनके रह रहे थे सेंट इनले這邊 बने ते लेकिन इस बार बाई डूशिया के सामने हैं सेंट लूशिया केंग्स और माहौल बदननी के पूरे चांस वेन्यू से जोड़ी कुछ एहम जानकारिया में आप तक प्रोवाइट करने वाला हूँ, जिससे आप भी एक बहतर समी करण ढूंड सकेंगे, तो चलिए विला समय करवाई, शुरुवात करते हैं वेन्यू के साथ, वहीं गवेना का प्रोविडेंस स्टेडियम, यहाँ पर मुगाबला होने जा रहा है, डोटल दस मुगाबले CPL 24 के यहाँ पर खेले गए हैं, और साथ मैचेस फर्स बैटिंग करने वाले टीम में जीते हैं, तीन मुगाबले सेकंड बैटिंग करने वाले टीम के नाम रहे हैं, एवरेज स्कोर 168 का नजर आता है, लेकिन यहाँ पर 200 पार भी स्कोर जाच चुका है, लोएस्ट स्कोर की अगर हम बाग करें तो वो रहता है, 96 रॉल्स बार्पडूस रोयल से बनाया था और हाइस्ट स्कोर बनाया है, ग्वेनामेजन वार्योस ने 219 रॉन आठ विकेट पर, दोस्तों यहाँ पर सभी 10 मैचिस की जो फर्स सीनिंग्स हैं, उसके स्कोर आपके सामने में रखते रहाऊं, जिससे आपको भी समझने में थोड़ा सा सभूलियत होगी, बही सबसे पहले तो ग्वेना ने 137 रॉन बनाये थे, फिर उसके दूसरे मुकाबले में यहाँ पर बार्पडोस ने 96 रॉन बनाये, इसके बाद ग्वेना ने सेंड लूशिया किंग्स के खिलाब 211 रॉन थोके, बही इसी ख्राउन पर ढोके थे, और इसके बाद सेंड लूशिया किंग्स ने ग्वेना की खिलाब 198 रॉन फॉन बार्पडोस रॉन अगेंस्ट ग्वेना ने 148 रॉन थोके यह लास्ट मुखाबला हुआ था, जिसमें ग्वेना विजन वार्यस ने जीत दर्च करके फाइलल में जर्या मनाई, अब सबसे बड़ी बात यह है, यह जो फाइलल में दोरो टीम्स आई है, धीक स्टेज में भी यह दोरो टीम टॉक पर थी, ग्वेना पहले नंबर पर थी, सेंड लूशिया किंग्स दूसरे पाइदान पर वैटी थी, लेकिन यहाँ पर सेंड लूशिया किंग्स ने फाइलल का टिकेट पहले गटाया है, कैंटीम से रिलेटेट काई सारी जामकारिये मैं आपको आगे देने वाला हूँ, लेकिन अभी पॉलर्स की प्रदर्शन की बात कर लेते हैं, प्रोविडेंस स्टेडियम में टोटल दस मैचेज जो गुए हैं, उसमें 123 विकेट सट काईद हैं, 53 विकेट पेसर्ज ने और 70 विकेट स्पिनर्स की जोली में गिरे हैं, यहाँ पर स्पिनर्स का बोल बाला रहा है और जो की हमें देखने को भी मिला है पिछले पुछ रीसेंट मैचेज में, जैसे की पिछले पुछे कादा मुकाबलों में मोई नली, इमरान ताहर, पुड़ाकिश बोडी जैसे स्पिनर्स ने विकेट पिंकाने हैं, अब यहाँ पर दोस्तों अगर हम टीम्स की बात करें, यानि की ग्वेना अमेजन वार्योर्स और सीन लूशिया कींग्स का प्रदर्शन प्रोविदेंस स्टेडियम में कैसा राए, कि वो भी वाटन्ट है, उसको अगर हम देखें, तो यहाँ पर सबसे पहने पारी आती है ग्वेना अमेजन वार्योर्स की, टोटल साथ मैचेज हुए, चुकि गूम ग्राउंट था, यहाँ पर साथ मैचेज केलते हुए, पाँच मुकाबले इलो ने जीते, दो हारे भी है, अब पहने बंदे बाजी करते हुए इलो ने पाँच मैसे चार मैचेज जीते हैं, प्रोविडेंस स्टेडियम में जिसमें की दो दीन हाफ सेंचरी भी शामिल हैं, जिसमें लास्ट मैच में भी शेहोफ ने रन स्कोर करे थे, यहीं पर अगर हम सेंट लूशिया किंग्स की बात करें, तो इन्होंने चार मैचेज के लिए, जार मैसे तीन मुकाबले प्रोव जिन्होंने बनाया है, 198 रन्स, पर स्पॉलर की अगर हम बात करें, तो वो रहते हैं, अलजारी जुजब, जिन्होंने लॉविकिट चटकाए हैं, और बेस्ट बल्यबास के तौर पर फाप डूप्लेसी है, जिन्होंने 179 रन्स बनाया है, इन 4 मैचेज, यह था सेंट लू अब दोस्तों, यहां पर सबसे इंपॉर्टन बात ही आ जाती है, कि सीपेल 2024 में तीन दफित, तौर टीन जामने सामने आई, दो मुकाबले गवेना ने और एक मैच सेंट लूप्लेसी के बीच का, अब बढ़ते हैं हमारे अपकमिंग कॉंटेस्स की और यानि की फाइनल जिन पर रखनी चाहिए हम सभी को लजेने और हमारी फेंटेसी की का भी हिस्सा बन सकते हैं, दोस्तों त्यान जलू दीजेगा, क्योंकि यहां पर सबसे इंपॉर्टन चीज़े आपको में बताने वाना बुल, सबसे पहरे तो अगर हम सेंट लूप्लेसी की बात करें, दूप्लेसी ने 11 मैचेज में 354 रंस्ट हो गया है, यह दोलो ही आपकी फेंटेसी टीम के प्रबल दावेदार है, वही इसके बाद रॉस्तन चेज़े भी रंस्कोर कर रहे हैं, लेकिन टिम साइफर्ट तीसरे लीडिंग रंस्कोरर है, जिनोंने 11 मैचेज में 254 रंस बना जिसमें की नूर एमद की अगर मैं बात कर रहा हूँ, तो ना सिर्फ वो टीम के बन की CPL 2014 के सबसे ठाकर गेदबाद रहे हैं, इनोंने 19 विकेट चटकाए हैं 11 मैचेज में 6.3 की एकॉनमी के साथ, और जब की यह जो प्रोविदेंस स्टेडियम या यह इस्पिनर्स को फा जरूरी है, जो की 15 मैचेज में 8.2 की एकॉनमी के साथ, तो यह जो मैंने 6 किलाडियों के नाव आप की समझ रखे हैं, इन्हें आप अपनी प्रेंडिसी टीम में जरूर शामिल करिएगा, हम यही पर इनके ओपरेंट्स की अगर हम बात करें, ग्वेन आमजन वारियर्स, भ दे रहे हैं, चार मैचेज इन्होंने नीक स्टेज के लगातार जीते थे, तो यहाँ पर उसके जो बॉलर्स थी, वो बेहत क्रूशल रोड ले कर रहे थे, जिसमें कि इमरान ताहर, गुडाकेश मोटी, साथी साथ शमार जोदफ की वो बॉल, ड्वेन प्रिटोरियस जैसे गेदबात मौझूद थे, अब यहीं पर उनके जो लीडिंग विकेट ने करें, गुडाकेश मोटी, बारा मैचेज में 17 विकेट चेका चुके, इमरान ताहर में 16 विकेट ये हैं 10 मैचेज में, और ड्वेन प्रिटोरियस के हाथ लगे हैं 12 मैचेज में 15 विकेट 8.2 की एक लॉडर में, क्योंकि जब रेवन इल्ला गुर्बास लेएं थे टॉक में, तो टीम डड़काडा रही थी, शेमरान गीट मायर ने उसे संभाला था, वही आजए हैं शेहोफ जिन्होंने 369 रन्स बनाए हैं, ओवरान 12 मैचेज में 139 की स्ट्राइक रीट के साब, रेवन इ लॉनियर्स के लिए मैंने मोहिन अली का नाव आपको पहले ही दिया था, जूकि प्रोविडंस स्टेडियों में सबसे दाधा विकेट चिटका चुके हैं, तो मोहिन अली, साती साथ आपके इमरान दाहर, गुडाकीश मोटी, ड्वेन बिटूरियस, रेवर अलाद रुबा उने तो आप सेलेक्ट करिए गाजीग, वहीं पे अगर हम फाइनल केंक्लूजन की बात करें, तो गुएन अमजन वारियर्स तो भाई डिफेंडिंग चैंपियन्स है, वो किस तरीके से अपनी रहा को बनाते हुए आए है, वो साफ नजर आता है, एक जो और पैलेस टीम है जो की सेकंड बैटिंग करते हुए भी प्रॉविदेंस स्टेडियम में जीत दर्श करी है, तो उसको ध्यान में रखना है, आनकि प्रॉविदेंस स्टेडियम पहले बैटिंग करने वारी टीम को जादा तबज़ो देता है, तो फर्स बैटिंग करने वारी टीम जो है, वो सबी जो doubts है इस match को लेकर clear हो गए होंगे अब दोस्तों क्या आप मेरी बात से इतिफाक रखते हैं हाँ या ना आईए comment section में करते हैं गुफ्तुगू और देखते हैं क्या किर किस team का culture भारी है कौन से ऐसे खास किला रही है जिन पर हम सब भरोसा कर सकते हैं आपनी fantasy team के लिए और कौन सी team है जादा भरोसे मन जो की title जीतेगी CPL 2024 का आईए comment section में करते हैं गुफ्तुगू तब तक के लिए भाई stay tuned with us CRG को subscribe ज़रूर करनेजिए क्यूभी यहाँ पर आपको cricket से जोड़ी तवाव updates मिलती हैं और चैनल की घंटी बजाना ना बूले जिससे आप कोई भी वीडियो मिस्स ना करें